खबर सीमलवाड़ा से धंबोला थाना क्षेत्र की सूजा तलाई की एक विवाहिता ने जीतपुर गुजरात निवासी एक वाल्मीकि समाज के युवक के साथ प्रेम विवाह किया। इकतीस मई को विवाहिता महिला घर से मोडासा उपचार कराने जाने निकली थी, जो वापस नहीं लौटी। पाँच जून को धंबोला थाने में गुमशुदगी की रिपोर्ट दर्ज कराई थी। 26 जून को मालपुर पुलिस ने महिला को डिटेन किया था। धंबोला पुलिस मालपुर पुलिस थाना गुजरात पहुँच महिला का बयान दर्ज किए, जिसमें महिला ने वाल्मीकि समाज के युवक के साथ प्रेम विवाह करने, उसके साथ रहने, जबरदस्ती ले जाने पर आत्महत्या की चेतावनी दी थी। पुलिस ने उसे वहीं छोड़ दिया था। दूसरे दिन 27 जून रविवार को बंजारा समाज के लोग मालपुर पुलिस थाने में ज्ञापन देने, महिला को वापस सुपुर्द करने, परिवार के समक्ष बयान देने की मांग करने सूजा तलाई से रवाना हुए थे। लेकिन कुछ लोगों ने जीतपुर में वाल्मीकि समाज युवक के घर पहुँच हंगामा खड़ा किया। तोड़फोड़ करने का आरोप लगा। समाज के एक पिता पुत्र का अपहरण भी किया, लेकिन रात को ही अपहरण पिता पुत्र को मालपुर पुलिस को सौंप दिया था। मालपुर पुलिस ने तत्काल ही कार्रवाई कर तीन युवक और छह महिलाओं को गिरफ्तार किया। दलित के घर हमला करने, तोड़फोड़, मारपीट, अपहरण समेत में मामला दर्ज किया। दूसरी ओर आज शनिवार को मोडासा गुजरात पुलिस उप अधीक्षक सुनील रेबारी, इंस्पेक्टर जेपी भरवाड़ समेत जाब्ता और धंबोला पुलिस थाने से जाब्ता सूजा तलाई में नामजद आरोपियों की धरपकड़ करने पहुँचे। लेकिन सूजा तलाई में पूरा टांडा सुनसान नजर आया। बंजारा टांडा के लोग गिरफ्तार की आशंका के चलते गायब हो गए। बताया जा रहा है कि रविवार से ही अधिकांश लोग टांडा से गायब हैं। KhabarBharatvarsh के लिए सीमलवाड़ा, डूंगरपुर, राजस्थान से गुणवंत कलाल की रिपोर्ट।
अपने शहर, अपने प्रदेश की ताजा खबरों के लिए लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और हाँ, बेल आइकन दबाना ना भूलें क्योंकि खबर हमारी, फैसला जन।